नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना साथी दीपक पवार और इस मंच पर आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के बीच में लेकर आया हूं हरियाणा में बनने वाली स्टेट पार्टियां जो हरियाणा के बड़े-बड़े राजनेताओं ने बनाई हैं। जी हां, आज हम पढ़ने वाले हैं हरियाणा की राजकीय पार्टियां, स्टेट पार्टियां। सबसे पहले इस कड़ी में पहला नंबर आता है विशाल हरियाणा party. आपसे पूछा जाता है कि हरियाणा में बनने वाली पहली स्टेट party कौन थी और उसके संस्थापक कौन थे और वह कब बनी। हरियाणा में बनने वाली पहली राजकीय party, पहली स्टेट party, पहली रीजनल party, क्षेत्रीय party विशाल हरियाणा party वीएचपी, यह हरियाणा की पहली क्षेत्रीय party थी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में राव बीरेंद्र सिंह, जो हरियाणा के दूसरे मुख्यमंत्री बने थे, congress से अलग हुए और congress से अलग होकर अपनी party बनाई और सरकार बनाने का दावा पेश किया और हरियाणा के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने। Party विशाल हरियाणा party उन्नीस सौ सड़सठ में राव बीरेंद्र सिंह संस्थापक। याद रखिए, इस party का चुनाव चिन्ह था उगता हुआ सूर्य। Party बनी उन्नीस सौ सड़सठ में, congress से अलग हुई, लेकिन बाद में उसी party में मर्ज होगी। याद रखिए, पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ अठहत्तर को यह party को वापस congress में शामिल हो जाती है। लेकिन आपसे पूछा जाता है कि हरियाणा बनने वाली पहली राजकीय party, पहली स्टेट party कौन सी थी? वीएचपी, विशाल हरियाणा party. अगर मैं उसके बाद बात करूं, बंसीलाल हरियाणा के बहुत बड़े राजनेता, जिनको हरियाणा का विकास पुरुष कहते हैं, हरियाणा का लोह पुरुष कहते हैं, हरियाणा का निर्माता कहते हैं, उस बंसीलाल ने एक party बनाई थी एचवीपी, हरियाणा विकास party, हरियाणा बनने वाली एक स्टेट party, राजकीय party, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई। इसके संस्थापक चौधरी बंसीलाल, जो हरियाणा के तीसरे नंबर के मुख्यमंत्री बने थे। इसका चुनाव चिन्ह था लड़का लड़की, और ये भी congress से अलग हुए, congress से अलग होकर ये party बनाई, लेकिन वापिस दो हज़ार चार में ये party congress में मर्ज होगी। चौदह अक्टूबर दो हज़ार चार में यह party congress में वापिस शामिल हो जाती है। उसके बाद हरियाणा की आज की कड़ी में अगला नंबर आता है Indian National Lokdal. Indian National Lokdal, इसके संस्थापक हैं चौधरी देवीलाल, ये भी हरियाणा के मुख्यमंत्री और उसके साथ साथ भारत के उप प्रधानमंत्री रहे हैं। इन्होंने ये party बनाई सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। सबसे पहले उन्नीस सौ सड़सठ, उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे, उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे। विशाल हरियाणा party संस्थापक याद रखिएगा, हरियाणा विकास party संस्थापक याद रखिएगा, इंडियन नेशनल लोकदल party संस्थापक याद रखिएगा। इसका चुनाव चिन्ह चश्मा, और ये party आज तक किसी दूसरी party में मर्ज नहीं हुई है। जो उन्नीस सौ छियानवे बनी थी, देखिएगा, इससे पुरानी party शायद ही कोई हरियाणा में बची हुई है, जो हरियाणा की स्टेट पार्टियां हैं, जो किसी में दूसरी में शामिल नहीं हुई है। उन्नीस सौ छियानवे बनी, संस्थापक देवीलाल, चुनाव चिन्ह चश्मा। लेकिन नोट डाल के एक बात याद रखिएगा कि जब ये party बनी उन्नीस सौ छियानवे में, तब इसका नाम था हरियाणा लोकदल और ब्रैकेट में लिख दिया गया था राष्ट्रीय, हरियाणा लोकदल ब्रैकेट में राष्ट्रीय के नाम से party बनाई गई थी उन्नीस सौ छियानवे में। उन्नीस सौ में इसका नामकरण हुआ है Indian National Lokdal. Indian National Lokdal इस party का नाम रखा गया उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इससे पहले इससे पहले इस party की स्थापना हुई थी हरियाणा लोकदल राष्ट्रीय के नाम से। आगे बढ़िए, हरियाणा में बनने वाली स्टेट पार्टियों में जो अगला नंबर आता है वो आता है एच जी पी, हरियाणा गण परिषद, एच जी पी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतानवे, संस्थापक है जयप्रकाश। इस party का दूसरा नाम है हरियाणा लोकतंत्र संघ, H P A, Haryana popular popular association, Haryana Loktantra Sangh. इसके अलावा ये पहले हरियाणा विकास party में थे, जो आपके सामने ये जयप्रकाश है, जो उन्नीस सौ छियानवे party बनी थी हरियाणा विकास party, उसमें थे। उससे अलग होकर अगले साल यह party बनाई, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे में ये party congress में शामिल होगी। किस party में था, कौन सी party बनाई और वापिस किस party में शामिल हो गए, आपके सामने है। हरियाणा गण परिषद उन्नीस सौ सतानवे, संस्थापक जयप्रकाश, दूसरा नाम है हरियाणा लोकतंत्र संघ। ये पहले हरियाणा विकास party में थे जयप्रकाश, उनसे अलग होकर यह party, उनसे अलग होकर यह party बनाई और उसके बाद 8 अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को यह party congress में शामिल होगी, congress में मर्ज होगी। इसके बाद अगला नंबर आता है हरियाणा बनने वाली पार्टियों में हरियाणा स्टेट अकाली दल, जो पंजाब में शिरोमणि अकाली दल party है, उसी का एक समूह है, उसी का एक पार्ट है ये। इसकी स्थापना हरियाणा में 23 मई उन्नीस सौ निन्यानवे एक सिख party है और इसके महासचिव बने थे करतार सिंह टक्कर। याद रखिए, हरियाणा स्टेट अकाली दल, हरियाणा राज्य अकाली दल, यह एक सिख party है जो बादल के नेतृत्व वाले शिरोमणि अकाली दल का एक पार्ट है, एक समूह है। इसकी स्थापना हरियाणा में 23 मई उन्नीस सौ निन्यानवे, महासचिव जो जनरल सेक्रेटरी बने थे उस समय करतार सिंह टक्कर। आगे बढ़िए, आज की क्लास का अगला नंबर आता है मानव समाज सेवा party. हरियाणा बनने वाली एक party है मानव समाज सेवा party. इसकी स्थापना 12 मई 2002 को अमन कुमार नागरा, जिनका संबंध यमुनानगर से है। party का नाम देगा, ये पूछेगा स्थापना कब हुई, या party इधर चार स्टेट पार्टियों के नाम दे देगा, इधर उनकी स्थापना का आंकड़ा दे देगा और कहेगा सही मिलान कीजिए party की स्थापना के हिसाब से। इधर party का नाम दे देगा, इधर उनके संस्थापक का नाम दे देगा, कह देगा सही मिलान कीजिए उनके संस्थापक के हिसाब से। वो अपना देखना भाई, पार्टियों की स्थापना कब हुई है, उनके संस्थापक कौन है। अगर मैं बात करूं अमन कुमार नागरा का संबंध किस जिले से हो गया हरियाणा में, यमुनानगर से। आगे बढ़िए, अगला नंबर आता है Haryana Republican Party. Haryana Republican Party Haryana बनने वाली ये भी एक स्टेट party है। इससे पहले ये जो आई थी ये 2002 में बनी थी, अमन कुमार नागरा इसके संस्थापक थे, संबंध यमुनानगर से। हरियाणा रिपब्लिकन party जो है ये 2003 में बनी है, 30 दिसंबर 2003। करण सिंह दलाल इसके संस्थापक है और ये party 2004 में बहुत बढ़िया, एक का साल, एक साल भी ना मनमाना देखिए पहले ही 2004 शुरू होते ही ये party congress में शामिल होगी और बहुत बढ़िया। तो party बनाई 2003 में करण सिंह दलाल ने, और उसके बाद 2004 में ये party congress में शामिल होगी, याद रखना। आगे बढ़िए बच्चे, आज की क्लास का अगला क्वेश्चन, एकता शक्ति party. हरियाणा में बनने वाली राजकीय पार्टियां, स्टेट पार्टियां। एक party है एकता शक्ति party, इसकी स्थापना 2004 में, मराठा वीरेंद्र सिंह इसके संस्थापक हैं, संबंध इनका करनाल से। मराठा वीरेंद्र सिंह, मराठा वीरेंद्र सिंह इस party के संस्थापक हैं, नाम है एकता शक्ति party या यूनाइटेड फोर्स party. 2004, 2002, 2003, 2004 करनाल। 2009-10 में ये party congress में शामिल होगी। जिनसे अलग होते हैं लगभग लगभग उसी में शामिल हो जाते हैं, बाद में गलती मान लेते हैं, ओह गलती होगी जी, वापिस शामिल कर लो, ठीक है। 2004 मराठा वीरेंद्र सिंह, संबंध करनाल, बहुत बड़े व्यक्ति हैं मराठा वीरेंद्र सिंह, याद रखिए बड़े राजनेता हैं। अगर मैं बात करूं 2009-10 में congress में शामिल हो गए। अगला नंबर आता है हरियाणा जनहित congress. हरियाणा के इतिहास में तीन लाल का डंका रहा है, बंसीलाल, देवीलाल, भजनलाल, और तीनों लालों ने अलग party बनाई। देवीलाल ने इंडियन नेशनल लोकदल, बंसीलाल ने हरियाणा विकास party और भजनलाल ने हरियाणा जनहित congress. हरियाणा जनहित congress, देखो लिखा हुआ बी एल बोले तो भजनलाल। तो इस party की स्थापना 2007 में हुई है, हरियाणा जनहित congress. हरियाणा जनहित congress party की स्थापना 2007, संस्थापक हैं भजनलाल बिश्नोई जो हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे हैं। संबंध हिसार, इनका संबंध हिसार से रहा है और 2016 में party congress में मर्ज हो जाती है। 2016 में party congress में मर्ज होगी। आगे बढ़िए, हरियाणा बनने वाली स्टेट पार्टियों में अगला नंबर आता है हरियाणा लोकहित party. हरियाणा लोकहित party 2 मई 2014 को यह party बनी। इसके संस्थापक है गोपाल कांडा और पूरा नाम है गोपाल गोयल कांडा। गोपाल कांडा वर्तमान में 2019, 2019 हरियाणा विधानसभा में सिरसा जिले की सिरसा विधानसभा सीट से एमएलए हैं। सिरसा 2019, 2019 हरियाणा विधानसभा चुनाव में सिरसा जिले की सिरसा सीट से इन्होंने चुनाव लड़ा और जीते। वर्तमान में इसी सीट से एमएलए। 2019 विधानसभा की मैं बात कर रहा हूं, याद रखिएगा। आने वाले में क्या चेंज होता है वो आगे देखेंगे, लेकिन 2019 हरियाणा विधानसभा में ये सिरसा विधानसभा सीट से एमएलए गोपाल कांडा। party का नाम क्या है? हरियाणा लोकहित party. और इनका संबंध कहां से हो गया? सिरसा। पूरा नाम गोपाल गोयल कांडा, संस्थापक गो-, गोपाल कांडा। 2 मई 2014 इस party की स्थापना हुई है। आगे बढ़िए, एक party है हरियाणा जन चेतना party. एक party है हरियाणा जन चेतना party, ब्रैकेट में लिखा वी, वी बोले तो विनोद शर्मा, जो इनके संस्थापक होते हैं ना, उस party के बराबर में ब्रैकेट में उसका नाम लिख दिया जाता है, शॉर्ट फॉर्म में नाम लिख दिया जाता है। हरियाणा जन चेतना party वी, वी बोले तो विनोद शर्मा इस party के संस्थापक हैं।
2014 में यह party बनी है। इनका संबंध अंबाला से रहा है, इनका संबंध अंबाला से रहा है। और हरियाणा बनने वाली पार्टियों में जो अगला नंबर आता है, एक नाम आता है लोकतंत्र सुरक्षा party. लोकतंत्र सुरक्षा party, आप लोगों ने नाम सुना होगा, राजकुमार सैनी, जो कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से एमपी भी रहे हैं। कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से एमपी भी रहे हैं राजकुमार सैनी। उन्होंने ही party बनाई है 2018 में। party के संस्थापक है राजकुमार सैनी, जिनका संबंध छोटी रसूर गांव अंबाला से है। इनका जन्म, संबंध का मतलब है जन्म, छोटी रसूर गांव अंबाला, कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से एमपी रहे हैं, सांसद रहे हैं राजकुमार सैनी। party बनाई है लोकतंत्र सुरक्षा party एलएसपी। और हरियाणा बनने वाली स्टेट पार्टियों में एक आखिरी नाम जो आप लोगों के सामने आता है, jjp, Jannayak Janta party. Jannayak Janta party जिसकी स्थापना 9 दिसंबर 2018 को, जिसके संस्थापक है दुष्यंत चौटाला, जन्म चौटाला गांव सिरसा में हुआ। इंडियन नेशनल लोकदल जो इनकी party थी, जो इनके दादा ने देवीलाल ने बनाई थी, इंडियन नेशनल लोकदल से अलग होकर अपनी खुद की party बनाई है jjp, जननायक जनता party. 2018 में party बनी है, संस्थापक दुष्यंत चौटाला, जिनका जन्म चौटाला गांव सिरसा में हुआ। उम्मीद करता हूं आज की कहानी आप लोगों को पसंद आई होगी और मैं ऐसी ही कहानी लेकर, ऐसे मुद्दे लेकर आप लोगों के बीच में आता रहूंगा। प्यार बनाए रखिएगा दोस्तों। राम राम।